36 गर पिरभारी विरेंदर नात मसी सदस्यों के शवको दफनाने में होती है दिक्कते अंतर कली सियाई यूवा संगठन ने की कलेक्टर से पंचायतों में कबरुस्तान बनाने की मांग जगदलपुर बस्तर में लगतार हो रही मसी समाच के उपर हमले वा मसी सदस्यों की मरतियों के बाज शवको दफनाने में गिरामिडों द्वारा बादा उत्पन करने के मामले से परिशान होकर आज अंतर कली सियाई यूवा संगठन ने गराम पंचायतों में मसी कबरुस्तान के लिए जगा की मांग बस्तर कलेक्टर रजर बंसल सिकी है जौनकारी देते हुए संग्रेटन के सदस्य जेवियर जौन ने बताया कि बस्तर में जब गिरामिड शेतरों के मसी सदस्यों की मरति होती है तब मिर्तक के शवको दफनाने नहीं दिया जाता है गिरामिड द्वारा लगतार बादा उत्पन के जाती है जिसकी वज़ा से मिर्तक के शवको एक-दो दिनों तक ऐसे ही रखना पड़ता है ये वाक्या बीत दिनों बस्तर की बास्ता नाट छेतर में देखने को भी मिला था और अधिकारियों की समझाईश के बाद शवको दफनाने दिया गया था जिसको देखते हुए संगठन ने हरगराम पंचायतु में जहां मसी समुदाय के लोग निवासरत है वहां कबरुस्तान हेतु भूमी आवंटित करने की मांग की है हम अंतरकली से युवा संगठन के तत्वादान में समस्त इसाई समुदाय जो बस्तर संभाग में आज निवासरत है और शांतिप्रीय अपने जीवन वेतित कर रहा है उनके सामने एक विकट समस्या इस समय में आके खड़ी हुई है कबरिस्तान को ले करके आजकल कतिपय जो संगठन है उनके द्वारा जब किसी के इसाई समुदाय के वेक्ति के घर में मृत्ति हो जाती है और उसको दफनानी की बात आती है उस समय बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और कई प्रकार की समस्याओं से उनको निपटना पड़ता है उसके समंद में हम एक ग्यापान देने के लिए कलेक्टर साफ के पास आए है कि ग्राम बंचायत इस तर पे प्रते ग्राम में जहां पर इसाई समुदाय के लोग निवासरत है उनको कबरिस्तान है तु भूमी जो है शाज की भूमी आवंटित की जाए